भी आई, इस देश में देवेगौड़ा की सरकार भी आई, इस देश में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार भी आई, इस देश में नरेंद्र मोदी की सरकार भी आई, माता की शक्तियां कम हो जाती हैं किसी सरकार और किसी फैसले से। क्या आपको लगता नहीं है कि ये कहना अपने आप में गलत है?
देखिए अमीश देवगन, मैं ना तो ये क्या कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं, जो जो भी कह रहा है, जो भी कह रहा है,
मैं तो rahul gandhi की बात कर रहा हूं, इसीलिए मैं न शहजाद की बात कर रहा हूं, न संबित की बात कर रहा हूं, न शादाब भाई की बात कर रहा हूं। मैं तो आचार्य जी, महापुरुष जी जो आपने बोला, राहुल जी, rahul gandhi जी की बात कर रहा हूं।
मैं मैं जवाब दे रहा हूँ। मैं शुरू करता हूँ, उस पर बीच में आप बोल पड़ते हैं, इसलिए ये व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। मेरी बात को पूरा होने दीजिएगा।
छाती पर पत्थर रखा है, छाती पर। मैं, मैं इनसे, मेरी संवेदनाएं हैं, मैं इनकी स्थिति जानता हूँ।
नहीं,
नहीं, देखिए, देखिए,
आप छाती से पत्थर उठा दीजिए ना। छाती
आचार्य जी ये भी आपके लिए हैं। <laughs> rahul gandhi को डिफेंड करना आसान नहीं है।
नहीं नहीं
महापुरुषों को वैसे भी डिफेंड करना आसान बात नहीं। जी बोलिए, बोलिए आचार्य जी, माफी।
अच्छे आदमी है आचार्य जी।
हम्म, आ, सवाल करिए दोबारा जरा।
आचार्य जी, मैं दोबारा सवाल कर लेता हूं। मेरा सवाल बड़ा सरल है कि ये माता की शक्तियां कैसे कम हो जाती हैं, मतलब ये किसी की सरकार बनने से?
महापुरुष, महापुरुष ने कहा है
हाँ, देखिए, जब माँ से बेटा बात करता है तो बड़े अधिकार से करता है और वात्सल्य में आके करता है। माँ से शिकायतें भी करता है, माँ के सामने रोता भी है, माँ के सामने लड़ाई भी करता है। तो राहुल जी जो हैं एक सच्चे हृदय के एक सच्चे भक्त हैं और वो उनकी भावना पर, उनकी श्रद्धा पर सवालिया निशान उठाना ये ठीक नहीं है। अगर कभी rahul gandhi आपसे मिलें या आपको मिलें तो उनसे ज़रूर पूछिएगा, हो सकता है वो अच्छी तरह जवाब दे दें। मैं अब दूसरी मैं
नहीं, पर मैं आपसे जान रहा हूं, आप इतने बड़े आध्यात्मिक गुरु हैं, मैं आपसे जान रहा हूं, क्या किसी की सरकार बनने से कल को हो सकता है कि ये नरेंद्र मोदी की सरकार चली जाए, उसके बाद आपकी सरकार आ जाएगी तो माता की शक्तियां बढ़ जाएंगी
भाई मैं आपको जो बात, मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे क्या कहा, <clears throat> rahul gandhi जी जब आपको मिलें तो उनसे ज़रूर पूछिएगा।
क्या? इस पर मतलब, मतलब
मैं जहाँ तक समझता हूँ वो एक निर्मल हृदय व्यक्ति हैं, मैंने पहले भी कहा।
तो ये कह रहे थे कि राहुल जी जाके माता से बात कर रहे थे, सोनिया जी से बात कर नहीं पा रहे हैं, जाके माता जी से बात, मतलब बताइए वहां दुर्गा जी से बात कर रहे हैं। दूसरी बात है, देखिए दुर्गा जी की शक्ति कभी क्षीण हो नहीं सकती, वो जगत जग, जगदम्बे है। किसी की अगर किसी माता की शक्ति कम हुई है इस काल में तो वो केवल सोनिया जी है। सोनिया जी के रहते हुए जिस प्रकार से राहुल जी और प्रियंका जी ने Congress को मिट्टी में मिलाया है, सोनिया जी की पावर और शक्तियां क्षीण हो गई हैं, समाप्त हो गई हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है। इसको आप कंफ्यूज मत करिए, ये तो खुद आचार्य जी मानेंगे। और देखिए मैं हाथ जोड़ के इसमें कोई राजनीति नहीं करना चाहता, कृपया करके हिंदू देवी देवताओं को, अल्लाह को भी, जीसस को भी, वाहेगुरु को भी आप राजनीति से बाहर रखिए।
अपमानित।
ये इस प्रकार से ये वाहेगुरु जी का हाथ है, ये Congress का हाथ, Congress का हाथ वाहेगुरु जी का हाथ है। आप किसी सिख भाई को बोलिए वो, वो नाराज हो जाएंगे।
ये खिलवाड़ है किसी के धर्म के साथ, ऐसा नहीं बोलना चाहिए।
बिल्कुल आप, आप आपकी बात सही है कि किसी भी धर्म के
चौरासी के दंगों में पांच हजार सिखों का कत्लेआम करके वाहेगुरु जी का हाथ Congress का हाथ है।
किसी भी धर्म के विशेष के बारे में, किसी भी धर्म के बारे में
वाह,
पंच प्यारे वाला भी बोला था अभी।
ऐसा नहीं बोल। ठीक है आचार्य जी, मैं आपको मौका दूंगा, लेकिन मैडम आप कुछ पूछना चाहती थी या कुछ कहना चाहती हैं?
हाँ
अ, मेरा कहने का मतलब अ, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जो धर्म है उस पे जो लड़ाई ये करवाते हैं, ध्रुवीकरण की जो राजनीति करते हैं, ये Congress से शुरू हुई थी।
कौन करवाता है लड़वाई?
देखिए Congress शुरू हुई, भारतीय जनता पार्टी ने तो आके ये बताया है, या आप ये समझिए हिंदुज्म में तो ये बताया गया कि हम सब एक हैं। ये तुष्टिकरण की जो राजनीति है ये Congress सरकार से, आज सत्तर साल हो गए हमारे देश को आज़ाद हुए, ये कुछ नहीं कर पाए क्या? आज अगर
आपको लगता है सत्तर साल में Congress ने कुछ नहीं किया?
बिल्कुल कुछ नहीं किया, क्या किया मुझे बताइए। आज ये आज राहुल जी बात करते हैं गरीबी पे, क्यों गरीबी सत्तर साल में क्या थी? आज किसी बात पे बात करते हैं सड़कों पे, क्यों सत्तर साल में इन्होंने क्या किया? सिर्फ इन्होंने पैसा खाया।
जी आप कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं ये पूछना चाह रहा था संदीप पात्रा जी, जो भारत Sambit Sambit Patra जी, नहीं मैं सत्ता में वो हैं, आचार्य
Sambit Sambit Patra आचार्य जी से कुछ नहीं पूछना चाहते आप?
आप मेरे से ही पूछ लीजिए, कोई बात नहीं।
जी से पूछूंगा और सबसे ये पूछ रहा हूँ, क्या मुसलमान भारत अम्मी की जय बोल सकता है भारत माता की जगह, हाँ या ना? आप इस नारे भारत अम्मी की जय बोल सकता है,
भारत क्या बोलते थे? क्या भारत?
एक सेकंड,
अम्मी
भारत अम्मी की जय बोल सकता है, जहां भारत माता को भारत माता से जोड़ते हैं, क्या हम इस तरीके से कर सकते हैं इस चीज को?
ठीक, देखिए मैं, मेरे को तो बड़ा आश्चर्य हो रहा है। वैसे मेरे भाई ने सवाल पूछा कि भारत माता की जय के बदले आ, क्या मुसलमान भारत, सैयद साहब ने पूछा कि भारत माता की जय के बदले भारत अम्मी की जय, तो इसका डेमोन्स्ट्रेशन ये आप सैदाब जी जरा भारत अम्मी की जय बोल के दिखाइए।
सैयद साहब का तो सवाल।
देशभक्ति दिखाने के लिए, नहीं बोल रहा हूं, देशभक्ति दिखाने के लिए किसको क्या स्लोगन बोलना है उस पर डिपेंड है।
बोलिए बोलिए, अरे बोलिए भाई, वही नहीं बोल रहे, आपकी बात ही नहीं
और
अब
मान रहे,
अमीश भाई,
देखिए,
बताओ।
अमीश भाई नहीं, टेन सेकंड, अमीश भाई, अमीश भाई कंप्लीट, let
वो कंप्लीट करें।
हाँ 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 बोलिए।
me complete. देश, अपनी देशभक्ति दिखाने के लिए अलग अलग लोगों ने नारे इस्तेमाल किए।
अच्छा अभी इतना बेनिफिट दिया है,
और एक बात बता दूं, कारगिल की लड़ाई भारत माता की जय नहीं, नारे तकबीर अल्लाह अकबर से जीती गई थी। तो मैं देशभक्ति के लिए नारे तकबीर
हाँ
क्या बोल रहे हैं आप?
लगाता हूं।
अब सुना,
ये क्या बोल रहे हैं, मतलब
ये ये मैं
ये
अब समझ गए
सबूत के साथ कर,
देख कारगिल,
आप,
ये ये ना
ये क्या
अब समझ गए आप।
क्यों लगाए गए थे वो भी बता दूंगा, क्यों लगाए गए थे वो भी बता दूंगा मैं आपको।
क्या क्या मतलब क्या बोल रहे हैं आप? सोचिए कहाँ आप, मतलब यहाँ पर भी आप कारगिल की लड़ाई को भी आप यहाँ सांप्रदायिकता के के, के, के पूरे ढोंग में फंसाना चाहते हैं आप? उनको तो नहीं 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 नहीं, आपने अभी अल्लाह अकबर कहा,
देशभक्ति के दो स्लोगन है ना, कोई भारत माता की जय कह करके बोलता है, कोई जय हिंद बोलता है। मैं जय हिंद बोलता हूं कि मैं एंटी नेशनल हो गया? नहीं, मैं एंटी नेशनल हो गया।
अभी आपने बहुत गलत बात बोली और मुझे नहीं लगता यहां पर कोई भी उस बात को समर्थन करेगा।
आपने कहा कर, आपने कहा कि नारा नाराय तकदीर, नाराय तकबीर और अल्लाह अकबर बोल के कारगिल का युद्ध जीता गया था, ये गलत है और ऐसा कहना भी गलत है। और जहां तक भारत अम्मी की जय, आप लगा दीजिए नारा, आप लगा दीजिए,
बिल्कुल
भारत माता की जय, भारत अम्मी की जय, इसमें तकलीफ क्या है?
तो अच्छी बात है, आप भी भारत अम्मी की जय बोल दीजिए।
नहीं, उनकी मर्जी है, मैं नहीं बोलता ना, उनकी मर्जी है,
देखिए अमीश,
आप देखिए ये तो ये भी तो
वो जो चाहे बोले। मैं
वो भी
मुसलमान तो तैयारी
जय हिंद बोलता हूं, मैं
नहीं बोल रहे।
नहीं है
नहीं बोलने कोई परेशानी नहीं,
जय हिंद बोलता हूं।
ये
आप भी मत
मैं नहीं,
तो,
बोलिए। लेकिन
ये ये छुरी लेकर कहेंगे,
अरे आप ही ने
अमीश,
संबित भाई चाकू लेकर कहेंगे नहीं बोलना पड़ेगा, तोप लेकर कहेंगे कि बोलना पड़ेगा मुझे।
नहीं नहीं मैं मैं कहां बोल रहा हूं, सईद भाई बोल रहे हैं।
अरे वो तो सैयद
अरे सईद।
भाई बोल रहे हैं कि मुसलमान लोग चाहते हैं कि वो भारत अम्मी की जय बोले।
भाई बोल रहे हैं।
मैंने कहा बैठा तो है मेरे बगल में मेरा छोटा भाई, यही बोल दे मेरे को। मैं तो
शहजादपुरे वाला आप बोलेंगे, ठीक है, शहजाद को बोलने का
जिसकी जिसकी जो मर्ज़ी है बोल दे।
तो आप अम्मी के बदले क्या बोलना चाहते हैं वो बोल
मौका दीजिए।
एक सेकंड, हाँ,
दीजिए।
शहजाद जी, शहजाद जी, शहजाद जी बोलिए।
मैं भारत माता की जय भी बोलूंगा, वंदे मातरम भी बोलूंगा और हर हर महादेव जय श्री राम भी बोलूंगा। और मैं आपको बताता हूं क्यों, क्योंकि ये नारे जो थे भारतीय जनता पार्टी के आने से कई वर्षों पुराने के नारे हैं। जय श्री राम तो 5000 साल पुराना है, वंदे मातरम और भारत माता की जय, माफ कीजिएगा, जब भारतीय जनता पार्टी तो 1980 में बनी है, उससे कई वर्षों पहले भारत की आज़ादी की लड़ाई जो लड़ी गई, इसको एकत्रित करने वाले नारे ये नारे थे। और उस समय कोई ये नहीं देखता था कि हम बीजेपी है या हम Congress है, वो देखते थे हम भारत माँ के लिए लड़ते हैं। चलिए, इनको अम्मी पसंद है तो अम्मी का शब्द इस्तेमाल करें, पर मैं आचार्य जी से यही कहता हूँ, हमेशा कहता, 10 मिनट पहले कहा था कि इनसे आप जो उम्मीद करते हैं ना इनसे कि आप नाराय तकबीर लगाएंगे तो ये लगाएंगे हर हर महादेव, आप कहेंगे कि मैं इफ्तार करवा दूं मंदिर में तो ये मस्जिद में खोल देंगे दरवाजे, ये आपके सामने नमूना खड़ा है और ये अपने आप को क्षत्रिय बता रहा था।
नहीं आप नहीं, ये सबसे बड़े नमूने आप हैं।
ये अलौकिक ज्ञान rahul gandhi और ये शादाब, ये अलौकिक ज्ञान वाले लोग, ये अपने आप को इस्लामिक क्षत्रिय।
नहीं नहीं, आप जाइए किसान आंदोलन में देखिए। कि जब किसान जा रहा था तो मस्जिद खोली गई किसानों को रुकने के लिए। ये नमूने को मैं बता रहा हूं कि किसानों के लिए मस्जिद खोली गई,
हाँ
नहीं, कोई नमूना नहीं है,
वो मुसलमान
अच्छा,
दो, मेरे दोनों सम्मानित
नहीं थे।
हनुमान चालीसा भी करा लेना है।
मेहमान हैं। Aar Paar की टक्कर में वक्त है अंतराल का, ब्रेक के बाद भी ये खास।